दोस्तों, आज की हमारी यह कहानी त्रेता युग पर आधारित है एवं रामायण की माता सीता के बारे में है। दोस्तों, रामायण के अनुसार माता सीता को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी। दोस्तों, लेकिन माता सीता के अग्नि परीक्षा देने के पीछे एक बड़ा रहस्य है। क्या आप इस रहस्य को जानते हैं? और माता सीता जी को ये अग्नि परीक्षा क्यों देनी पड़ी थी? आखिर सीता जी के द्वारा अग्नि परीक्षा देने के संबंध में ऐसा कौन सा रहस्य है? दोस्तों, इस कहानी के द्वारा मैं आपको सीता जी की अग्नि परीक्षा से संबंधित एक अज्ञात रहस्य की जानकारी देने जा रही हूँ, इसलिए आप इस कहानी को ध्यान से सुनें। दोस्तों, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ मुझे सपोर्ट अवश्य ही करें। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि सीता माता ने कौन सी अग्नि परीक्षा दी थी और कैसे दी थी और सीता माता के अग्नि परीक्षा देने के संबंध में कौन सा बड़ा रहस्य छिपा हुआ है, यह भी जान लेते हैं। रामायण की कथाओं के अनुसार असली सीता माता जी को कोई भी अग्नि परीक्षा नहीं देनी पड़ी थी और न ही उनको वनवास में जाना पड़ा था। और भगवान रामचंद्र जी भी सीता माता के इन दोनों रूपों के बारे में भली भांति जानते थे, क्योंकि उन्होंने ही सीता माता के इन दोनों रूपों की रचना की थी। दरअसल दोस्तों, त्रेता युग में सीता त्रेता युग की ही नारी थी और सीता माता हमेशा अग्नि देवता की पूजा किया करती थीं। और उस समय त्रेता युग में अक्सर यह माना जाता था कि जो भी इंसान अग्नि देवता की पूजा किया करता है उसे अग्नि बिल्कुल भी जला नहीं सकती है, यानी कि उस इंसान के ऊपर अग्नि का कोई प्रभाव नहीं होता था। और कोई इंसान अपने हृदय से बिल्कुल सच्चा होता था तो भी अग्नि का प्रभाव उसके ऊपर बिल्कुल नहीं होता था। दोस्तों, और इसी वजह से श्री राम जी के प्रभाव से असली सीता माता जो थीं वह तो अग्निदेव की शरण में बिल्कुल सुरक्षित हो गई थीं। और जो माया की सीता माता थीं, वही पूरे वनवास के दौरान वन में समक्ष थीं, यानी कि श्री राम के साथ उपस्थित थीं। और इस तरह से सीता जी के अपहरण के समय से लेकर अग्नि परीक्षा के समय तक माया सीता जी ही उपस्थित थीं। दोस्तों, इस बात का जिक्र रामचरितमानस के अरण्य कांड के दोहा तेईस के अंतर्गत लिखा गया है। इसके अलावा भी लंका कांड में भी दोहा नंबर 108 से 109 में इसका जिक्र किया गया है। दोस्तों, इस तरह से हमें ज्ञात होता है कि रामचरितमानस के अरण्य कांड एवं लंका कांड में दो तरह की सीता माता का जिक्र है, एक असली सीता माता का और दूसरी माया की सीता माता का। इसके अलावा यह भी ज्ञात होता है कि भगवान राम ने ही असली सीता माता को सुरक्षित रखने के लिए उन्हें अग्निदेव की शरण में भेज दिया था और उनकी जगह पर माया की सीता माँ को हमेशा अपने साथ भार्या के रूप में रखा था, जिससे कि असली सीता माता हमेशा सुरक्षित रहें। दोस्तों, हमारी यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें अवश्य ही बताएं। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अवश्य ही सपोर्ट करें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।